हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको थोड़ा क्वालिटी थोड़ी डाउन दिख रही होगी क्योंकि मैं दूसरे वाले फ़ोन से शूट कर रहा हूं और अपना जो मेन फ़ोन है जिससे मैं रिकॉर्ड करता हूं उसमें आज वीडियो बनाने की ट्राई कर रहा हूं, इसलिए आपको थोड़ा क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है, उसके लिए सॉरी। तो मैं आज आपको टॉपिक बताता हूँ कि मेरा क्या टॉपिक है और किस टॉपिक पर हम काम करने वाले हैं आज। तो आपको मैं बताऊँगा कि Paytm wallet से जो है आपको बैंक में पैसे भेजने हैं तो किस तरह से भेज सकते हैं और आपको फुल के वाई सी चाहिए होगी या मिनिमम मिनी के वाई सी चाहिए होगी, वो दोनों बातें मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको Paytm ऐप खोल लेना है। दोस्तों Paytm ऐप खोलने के बाद यहाँ पर Paytm ऐप आपने खोल लिया है और यहाँ पर सबसे पहले आपको एक ऑप्शन दिखेगा बैलेंस एंड हिस्ट्री का। दोस्तों इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद मेरा आपको Paytm बैलेंस जो है सेवेंटी नाइन रुपीज़ का दिख रहा होगा। तो इसका मतलब है कि मेरे जो सेवेंटी नाइन रुपीज़ जो हैं Paytm wallet में यहाँ पर इस तरह से कुछ पड़े हुए हैं Paytm wallet में। अब हमें क्या करना है, इन Paytm wallet वाले रुपयों को अपने अकाउंट में भेजना है। तो अकाउंट में भेजने के लिए सबसे पहले हम इस पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेंड मनी टू बैंक, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों सेंड मनी टू बैंक जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आप कितने रुपए अपने बैंक में भेजना चाहते हैं। तो मैं सारे के सारे ही भेजना चाहता हूँ, मेरे सेवेंटी नाइन रुपीज़ जो हैं Paytm wallet में उन सबको भेजना चाहता हूँ। दोस्तों इसके पहले मैं आपको एक और बात बता दूँ कि आपको अगर Paytm अकाउंट बनाते कैसे हैं उसके बारे में आपको चाहिए वीडियो तो मैं मेरे चैनल पर मिल जाएगी, आई बटन में भी आपको मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक डाल दूंगा। दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप वॉलेट से बैंक में रुपए भेजना चाहते हैं तो आपको फुल केवाईसी करानी होगी, जो कि आप नियरेस्ट किसी पास के स्टोर पर जाकर करा सकते हैं या फिर ऑनलाइन करा सकते हैं। लेकिन अगर आपको अगर आपकी मिनी केवाईसी हो रखी है, दस हज़ार वाली लिमिट वाली केवाईसी हो रखी है, तो आप वॉलेट से बैंक में रुपए नहीं भेज सकते हैं, उसके लिए आपको फुल केवाईसी ही करानी होगी। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इसमें मैंने अपनी फुल केवाईसी करा रखी है, तो यहाँ पर मैं कितने रुपये मतलब अपने सारे ही रुपये भेजना चाहता हूँ। जैसे सेवेंटी नाइन रुपीज़ मेरे जो हैं काफ़ी ज़्यादा हैं, सेवेंटी नाइन तो बहुत होते हैं, तो उसके लिए मैं आपको बैंक में भेजना चाहता हूँ इन सेवेंटी नाइन रुपये को, तो प्रोसीड कर दूंगा मैं। प्रोसीड करने के बाद आपको अकाउंट सेलेक्ट करने के लिए कहेगा कि कौन से अकाउंट में आपको भेजना है। तो मेरा ये अकाउंट Paytm में जुड़ा हुआ है तो यहाँ पर मैं क्लिक कर दूंगा। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद एक फ़ायदे की चीज़ इसमें क्या है, इसमें आपको जो है कोई भी चार्जेस नहीं लगेंगे। मतलब सेवेंटी नाइन उनासी रुपये जो आपके हैं वो पूरे के पूरे ही बैंक में जाएंगे। फ़ोनपे के द्वारा अगर आप भेजते हैं वॉलेट से बैंक में तो आपको कुछ चार्जेस लगते हैं, पहले आप गोल्ड परचेज करो उसके बाद ही भेज सकते हैं। लेकिन इसमें Paytm में कोई ऐसी भी चीज़ नहीं है, आपको डायरेक्ट सारे के सारे रुपये भेज सकते हो उसमें। तो ये अच्छी चीज़ है, इसको बाद प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद आपसे यहाँ पर लोडिंग हो गई थोड़ा सा। लोडिंग होने के बाद कोई भी यूपीआई पिन नहीं मांगा जाएगा और सीधे के सीधे आपके money send to bank successfully, यहाँ पर आपके जो पैसे हैं जा चुके हैं बैंक में बहुत ही आसानी से। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर चेक करा देता हूँ कि मेरे जो पैसे हैं वो बैंक में जा चुके हैं या फिर Paytm wallet में ही पड़े हैं अभी तक। तो बैलेंस एंड हिस्ट्री पर मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद ये देखिए Paytm बैलेंस में जीरो दिखा रहा है क्योंकि सारे के सारे रुपये मेरे बैंक में चले जा चुके हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए। Thank you.